हेलो गाइस, आप देख रहे हैं AtoZ Home designing। यहाँ पे मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन हाउस प्लान के वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। आज मैं प्लान लेके आया हूँ जिसका साइज है बीस बाई चालीस। फ्रंट इसका बीस फीट दिया, लंबाई इसकी चालीस फीट रखी है, जिसमें आपको फुल वेंटिलेशन साथ में ग्राउंड फ्लोर में कार पार्किंग, बाइक पार्किंग साथ में two B H K house plan दिखेगा। उसके ऊपर भी आपको two B H K house plan complete मिल जाएगा। एलिवेशन आप कुछ इस तरीके देख सकते हैं। अब मैं आपको इसकी थ्री डी पूरी डिटेल में जानकारी दूंगा, तो बढ़ते हैं अपनी थ्री डी प्लान की ओर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से प्लान मिलता है पूरा आपको थ्री डी में। बीस बाई चालीस में ओनली कंप्लीट हटी आपकी कुछ इस तरीके से दी गई है। फुल वेंटिलेशन साथ में हाउस प्लान कंप्लीट दिया हुआ है। तो सबसे पहले बात करते हैं ग्राउंड फ्लोर की। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। यहाँ पे आपको इस तरीके से न्यू न्यू वीडियो मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से एंट्री गेट दिया है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको पार्किंग एरिया दिख जाता है। पूरा आपका पार्किंग एरिया सेपरेट दिया हुआ है। इस पार्किंग का मैंने साइज रखा हुआ है नौ बाई पंद्रह, नौ बाई पंद्रह का आपका कार पार्किंग एरिया दिया हुआ है, नौ बाई पंद्रह का। इस साइड देख सकते हैं यहाँ पे आपको तीन फीट का स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे आराम से आप पेड़ पौधा लगा सकते हैं, देख सकते हैं आप। यहाँ पे आप अपनी नेम प्लेट लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से एंट्री मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से रूम दिख जाता है। रूम के वेंटिलेशन इस साइड से आपको विंडो दी गई है। रूम से डायरेक्ट हॉल में आने जाने कुछ इस तरीके से एंट्री गेट दिया, डायरेक्ट आप हॉल में एंट्री ले सकते हैं। अगर आप इस रूम को बैठक बनाना चाहते हैं आप बैठक बना सकते हैं। इस रूम का मैंने साइज रखा हुआ है दस बाई बारह, दस बाई बारह का आपका रूम दिया हुआ है कुछ इस तरीके से, दस बाई बारह का। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले जीना मिल जाता है। जीना आपका तीन फीट का दिया है, कंप्लीट जीना आपका कुछ इस तरीके से बना हुआ है। जीने के नीचे यहाँ पे आपको कॉमन लैट्रिन बाथरूम दिख जाती है, जो कि आपकी कंबाइंड दी है लैट्रिन बाथरूम। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इस साइड आपका दो फीट का स्पेस दिया वेंटिलेशन पर्पज से, देख सकते हैं आप। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से हॉल मिल जाता है। अगर आप हॉल में बैठक बनाना चाहते हैं हॉल में भी बैठक बना सकते हैं। इस हॉल का मैंने साइज रखा हुआ है सात बाई सोलह, ये सात बाई सोलह का आपका हॉल दिया है। हॉल के वेंटिलेशन इस साइड से आपको विंडो दी गई है। सात बाई सोलह का आपका हॉल दिया गया है। हॉल में यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से एंट्री मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको लैट्रिन बाथरूम कंबाइंड मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वेंटिलेशन कुछ इस तरीके दो बाई चार का स्पेस दिया है। ऊपर मैंने जाल रखा हुआ है, वेंटिलेशन कोई आपको प्रॉब्लम नहीं हुई। इस लैट्रिन बाथरूम का मैंने साइज रखा हुआ है चार बाई आठ है, चार बाई आठ की आपकी लैट्रिन बाथरूम कंबाइंड दी गई है, देख सकते हैं चार बाई आठ, जो कि आपकी कॉमन लैट्रिन बाथरूम दी है। अगर आप रूम में अटैच करना चाहते हैं तो इस साइड आप गेट लगा सकते हैं, तो यहाँ पे आपका मास्टर बेडरूम हो जाएगा, रूम में लैट्रिन बाथरूम अटैच हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से एंट्री मिलता है, वेंटिलेशन विंडो भी दिख जाती है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे काफ़ी बड़ा रूम मिल जाता है कुछ इस तरीके से।
इस रूम का मैंने साइज़ रखा हुआ है दस बाई तेरह, दस बाई तेरह का आपका रूम दिया हुआ है, कुछ इस तरीके से दस बाई तेरह का। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं हॉल में यहाँ पे आपको ओपन किचन मिल जाती है। किचन के वेंटिलेशन इस साइड से आपको विंडो दी गई है, किचन का फुल्ली वेंटिलेशन होता रहेगा। इस किचन का मैंने साइज़ रखा है सात बाई आठ, ये सात बाई आठ की आपकी ओपन किचन दी गई है, देख सकते हैं आप सात बाई आठ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्राउंड फ्लोर में बीस बाई चालीस में two B H K house plan car parking के साथ में दिया हुआ है, देख सकते हैं। अब बात करते हैं ऊपर के प्लान की, तो जीने से आपको ऊपर आना है, ऊपर आने के बाद कुछ इस तरीके दिख जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जीने से आप कुछ इस तरीके से ऊपर आएंगे, उसके बाद तुरंत ऊपर जाने कुछ इस तरीके जीना मिल जाता है, जैसा कि आपको नीचे देखने को मिला, सेम साइज का आपका जीना दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जिस तरीके से एंट्री गेट मिलता है, गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको रोड साइड से रूम मिल जाता है। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बालकनी आने जाने कुछ इस तरीके से एंट्री गेट दिया है और वेंटिलेशन इस साइड से आपको विंडो भी दी गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस रूम का मैंने साइज सेम दिया हुआ है, जैसा कि आपको नीचे देखने मिला था दस बाई बारह का। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो कार पार्किंग एरिया था, यहाँ पे आपकी बालकनी बना दी, काफ़ी बड़ी आपकी बालकनी दी गई है, देख सकते हैं आप। बाकी के यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे भी आपका सेम प्रोसेस दिया है। यहाँ पे आपको दस बाई तेरह का रूम मिल जाता है, चार बाई आठ की आपकी लैट्रिन बाथरूम मिल जाती है, ओ टी एस आपका कुछ इस तरीके से दिया है दो बाई चार का। ऊपर आपको ओपन किचन मिल जाती है कुछ इस तरीके से, पूरा आपका सेम प्रोसेस बना हुआ है। कंप्लीट अटी आपकी कुछ इस तरीके दी है, ऊपर आप पानी टंकी रख सकते हैं। बाकी के यहाँ पे आपको ओपन टेरेस मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बालकनी में कुछ इस तरीके से मैंने एलिवेशन दिया हुआ है, जो कि आपकी बालकनी में उजाला बना रहेगा, धूप वगैरह आती रहेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। बीस बाई चालीस में देख सकते हैं कुछ इस तरीके से four bedroom house plan car parking के साथ में दिया हुआ है। उम्मीद करता हूँ आज का प्लान बहुत ही पसंद आया। पसंद आया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, आज के लिए उतना ही। वीडियो देखने धन्यवाद।